अगर आप अपने चेहरे के काले निशान, टैनिंग और पिगमेंटेशन से परेशान हो गए हैं, तरह तरह का होम रेमेडीज का यूज करके थक चुके हैं, लेकिन आपको मन चाहा रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो आप लोग के लिए एक बहुत ही कमाल का होम रेमेडी लेकर आई हूँ फ्रेंड। अगर आपके फेस पे pimples के वो काले दाग हैं जो कि ठीक नहीं हो रहे हैं, या तो फेस पे झाइयाँ दिख रहा है, तो इस वीडियो में आप लोग को बहुत ही अच्छी जानकारी मिलने वाली है। इसे फॉलो करके आप अपने फेस के काले दाग धब्बे को ठीक कर सकते हैं फ्रेंड। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए इस रेमेडी को सबसे पहले देख लेते हैं कि किस तरीके से बनाना है। तो इसे बनाने के लिए आपको एक बाउल ले लेना है, इसमें आपको डाल देना है एक चम्मच भर के मुलेठी का पाउडर। मुलेठी एक ऐसी चीज़ है फ्रेंड, वो हमारे स्किन के लिए इतना फ़ायदेमंद है, फेस के काले दाग धब्बे पर काम करता है, टैनिंग को रिमूव करता है। मुलेठी में बहुत सारे ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि स्किन प्रॉब्लम को जड़ से ठीक करता है। जिनके फेस पे झाइयाँ बहुत ज़्यादा है और बहुत पुराना हो गया है, तो उनको मुलेठी का फेस पैक अपने फेस पे ज़रूर लगाना चाहिए। तो एक चम्मच आपको मुलेठी का पाउडर इसमें डाल देना है, एक चम्मच आपको इसमें डाल देना है बेसन, ठीक है फ्रेंड, दोनों को बराबर मात्रा में ले लेना है। तीसरी चीज़ आपको इसमें ऐड कर देना है थोड़ा सा हल्दी, अगर आपके पास किचन का है तो वो भी ले सकते हैं। तो इन सभी को ड्राई फॉर्म में मिक्स कर लेना है। अगर आप मुलेठी के फायदे जान जाते हैं तो आज से ही इसे लगाना शुरू कर देंगे। स्किन को टाइट करता है, दाग धब्बे पर काम करता है, जिनका स्किन लूज हो रहा है उस पर काम करता है, जो फेस पे बारीक लकीरें दिखने लगता है उसे जड़ से ख़त्म कर देता है। साथ में जिनके फेस पे hyper pigmentation की समस्या है, मतलब कि स्किन पूरी तरह से डार्क हो गया है, उसको भी रिमूव करता है, स्किन को लाइट करता है। तो मुलेठी तो हर तरह से काम करता है फ्रेंड। बस आपको करना कुछ भी नहीं है, मार्केट से लाइए और रेगुलर बेस पे इसे लगाना शुरू करिए। और जैसे कि अब गर्मी का मौसम आ गया है, इस टाइम स्किन पे इतना सारा pimples निकलता है, स्किन ऑयली दिखने लगता है, चिपचिपा हो जाता है। साथ में धूप में जब भी 5 मिनट के लिए हम जाते हैं तो स्किन पूरी तरह से डार्क पड़ जाता है, काला हो जाता है। तो इन सारी स्किन प्रॉब्लम को जड़ से ठीक करेगा मुलेठी का पाउडर। तो आज ही लाइए मार्केट से, अगर आपके पास नहीं है तो, और लगाना शुरू करिए। पूरे गर्मी भर आप इस तरीके का फेस पैक अपने फेस पे ज़रूर लगाइए। चाहे आप धूप में जा रहे हैं तब भी आपका स्किन डार्क भी नहीं होगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसका घोल आपको किस तरीके से तैयार करना है, कई ऑप्शन मैं आप लोग को दे रही हूँ। अगर आपके फेस पे hyper pigmentation है तो आप इसमें आलू का रस भी ले सकते हैं या तो टमाटर का रस, ठीक है, दोनों में से कुछ भी आप ले सकते हैं। आपके फेस पे pimples के काले दाग हैं या तो स्किन लूज हो रहा है तो इसमें आप रॉ milk भी ले सकते हैं या तो दही, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। पर जिनका स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है वो लोग सिर्फ इसे गुलाब जल से ही तैयार करें, ठीक है। इसमें आपको रॉ milk भी नहीं लेना है और आलू का रस भी नहीं लेना है, सिर्फ आप गुलाब जल से इसे बनाइए।
तो इसका तो घोल तैयार करने के लिए अभी मैं ले रही हूँ रॉ milk यानी कि कच्चा दूध, जिसमें पाया जाता है लैक्टिक एसिड जो कि स्किन को लाइटन ब्राइटन करता है, पोर्स को क्लीन करता है।
जो फेस पे बड़े बड़े गड्ढे दिखने लगते हैं,
open pores की समस्या होता है, बहुत सारे लोगों के फेस पे इतना ज़्यादा वो प्रॉब्लम होता है, मतलब स्किन पे गड्ढे दिखने लगते हैं, तो उस पर भी काम करता है रॉ milk. आपको रेगुलर बेस पे अपने फेस पे रॉ milk का यूज करना चाहिए अगर आपके साथ ये समस्या है तो। फेस पे जो बड़े गड्ढे होते हैं उसमें जाकर डस्ट बैठ जाता है जो कि pimples को न्योता देता है, फेस पे बहुत सारा pimples निकलने लगता है।
तो आप रेगुलर बेस पे जब रॉ milk का यूज करने लगेंगे तो वो स्किन को डीपली क्लीन करता है और फेस पे pimples आने के कम चांस होते हैं।
तो रॉ milk के भी बहुत सारे फायदे हैं, प्लस मुलेठी भी आज से ही आप लगाना शुरू करिए, आपके फेस पे जो भी स्किन प्रॉब्लम है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो उतना ही आपको इसमें रॉ milk लेना है। जैसे कि मैं कई ऑप्शन आप लोग को दे दी हूँ, आप अपने स्किन टाइप से इस पैक को तैयार कर सकते हैं। अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसमें रॉ milk मत डालिएगा, आप सिर्फ इसे गुलाब जल से ही तैयार करिएगा, ठीक है। तो अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके इसे आपको 2 से 3 मिनट के लिए साइड में रख देना है ताकि सारा सामग्री आपस में फूल जाए। जो coffee का दाना है और मुलेठी का वो थोड़ा सा दरदरा होता है तो उसे फूलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसे आपको 2 से 3 मिनट के लिए साइड में रख देना है। उसके बाद इसे फेस पे किस तरीके से लगाना है और लगाकर आपको कितने मिनट तक रखना है, वीक में कितनी बार लगाना है, आप सभी के मन में सवाल चल रहा होगा, तो परेशान मत होइए, पूरी जानकारी आप लोग को देने वाली हूँ। वीडियो पर बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक करके अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर जरूर करिएगा। जब भी मौसम बदलता है और Skin Care का बात आता है तो हमारे मन में ढेरों सवाल होता है कि आखिर हम अपने फेस पर ऐसा क्या लगाएं, Skin Care को किस तरीके से फॉलो करें ताकि फेस पे pimples भी ना निकले और धूप में भी हम जा रहे हैं तो स्किन काला ना पड़े, टैन ना हो। अनेकों सवाल मन में चलता है, तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। इस वीडियो को देखिए और आप अपने स्किन टाइप के हिसाब से फेस पैक लगाया करिए। अगर आपका स्किन ऑयली है तो आप अपने फेस पे रॉ milk मत लगाया करिए, दही का यूज मत करिए, बहुत ज़्यादा ऑयली है तब। नॉर्मल स्किन है तो आप रॉ milk भी ले सकते हैं, प्लस दही का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों का स्किन इतना ज़्यादा ऑयली होता है, फेस पे इतना ज़्यादा ऑयल दिखता है और बहुत सारा pimples की भी प्रॉब्लम होती है, तो उनसे बस मैं एक ही बात बोलना चाहती हूँ कि अपने स्किन की अच्छे से केयर करिए, स्किन को हमेशा साफ रखिए ताकि फेस पे pimples ना हो। गर्मी का मौसम आ गया है और स्किन का टैन होना आम समस्या है। बहुत सारे लोगों के साथ ये समस्या होता है कि जब भी वो धूप में जाते हैं 2 मिनट के लिए तब भी स्किन काला पड़ जाता है, रेड हो जाता है। जिनका स्किन सेंसिटिव होता है उनके साथ मैं ये समस्या देखी हूँ कि उनका स्किन पूरी तरह से रेड हो जाता है। तो जब भी आप धूप में जा रहे हैं, आपका स्किन जो भी टाइप का है, अपने फेस को अच्छे से कवर करके ही धूप में निकला करिए, क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा तेज हो रहा है। तो इस पैक को लगाने से पहले फ्रेंड, सबसे पहले आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। उसके बाद से पूरे फेस पे आपको लगा लेना है। लगा करके इसे आपको मसाज कर लेना है। अगर आपके फेस पे टैनिंग है तो 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से मसाज करिएगा।
फेस पे टैनिंग नहीं है, आप सिर्फ फेस पैक की तरह इसे लगाना चाहते हैं तो पूरे फेस पे लगा लीजिए। लगाकर आपको ऐसे छोड़ देना है। पर स्किन को मसाज देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। फेस पे जब हम मसाज करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, तो फेस पे निखार आता है, स्किन टाइट होता है। और जो भी रेमेडी का हम यूज करते हैं और जब मसाज करते हैं तो स्किन के अंदर जाता है, तो 100% रिजल्ट आपको मिलता है। तो मसाज करने के तो बहुत सारे फायदे हैं। तो आपको 2 से 3 मिनट के लिए हल्के हाथ से मसाज कर लेना है। उसके बाद से पूरे फेस पे इस पैक को लगाकर अभी छोड़ देना है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसे लगाकर मैं 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दी थी और ये 80% सूख गया है। तो अब आपको करना क्या है, इसे क्लीन कर लेना है, ठीक है। ठंडे पानी से धुल लीजिएगा। आप अपने फेस पे जो भी मॉइस्चराइजर का यूज करते होंगे या तो एलोवेरा जेल पूरे फेस पे लगा लीजिएगा, चाहे आपका स्किन जो भी टाइप का है, मॉइस्चराइजर लगाना मत भूलिएगा। तो अभी तो मैं फेस को क्लीन करके आप लोग को दिखा रही हूँ, रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं। एक बार में स्किन कितना ज़्यादा फेयर दिख रहा है। तो हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ फ्रेंड, अगर आपका स्किन पूरी तरह से डल पड़ गया है, काला हो गया है, आपके फेस का निखार पूरी तरह से गायब हो गया है, तो इस रेमेडी को मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। जो भी होम रेमेडी मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ सारा 100% काम करता है और उसे मैं अपने फेस पे लगा कर देखती हूँ, तभी जाके आप लोग के साथ मैं शेयर करती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर किया करें और मेरे वीडियो में कुछ भी कमी आप लोग को दिखता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि उसका मैं सुधार करूँ। तो इस तरीके से मैं क्लीन करके आप लोग को दिखा रही हूँ, पर आप ठंडे पानी से फेस को धुल लीजिएगा। और एक और काम मैं आप लोग को बता रही हूँ, अगर आपके फेस पे open pores बहुत ज़्यादा है या तो बार बार pimples आता है,
फेस पे दाना निकलता हो तो आपको करना कुछ भी नहीं है।
जो खीरा होता है उसका आइस क्यूब जमा लीजिए और पूरे फेस पे आपको लगाना है। सिर्फ उसी का बर्फ़ आपको फेस पे लगाना है, तो आपके फेस पे pimples भी नहीं निकलेगा, साथ में open pores की समस्या भी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। फ्रेंड, अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा।